Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे W.B.Yeats की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है An Acre of Grass. ये पोएम उनकी कलेक्शन Last poems में 1939 में पोस्ट ह्यूमसली पब्लिश की गई थी, यानी उनकी डेथ के बाद। ये पोएम 24 लाइंस की है जो 4 सेस्टेट्स में यानी 6 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। हर सेस्टेट की राइमिंग स्कीम है A B C B D D. Friends, इस पोएम की थीम है ओल्ड एज एंड डेथ, यानी किस तरह पहले बुढ़ापा आता है और फिर उसके बाद मौत आती है, और वो बुढ़ापा एक तरह का वेटिंग टाइम होता है जब लोग अपनी डेथ का इंतज़ार करते हैं। फ्रेंड्स, पोएम में पोएट अपने ओल्ड एज को डिस्कस करते हैं। उन्हें पता है कि उनकी लाइफ एंड पर है और अब उनकी मौत तय है। फ्रेंड्स, William Butler Yeats एक आयरिश पोएट थे जिनका जन्म हुआ था 13 जून 1865 में और उनकी डेथ हुई थी 28 जनवरी 1939 में। वो ट्वेंटी एथ सेंचुरी लिटरेचर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर माने जाते हैं। 1923 में उन्हें नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर भी मिला था और उनकी फेमस पोएम्स में Easter 1916, the second coming, sailing to Byzantium और लीडा एंड द स्वान, ये सभी पोएम शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। पिक्चर एंड बुक रिमेन, यानी पोइट अपनी हालत के बारे में बताते हैं कि अब उनके पास केवल तस्वीरें और किताबें हैं, कोई और उनका कंपेनियन उनके साथ अब नहीं है। An acre of green grass, और घर के बगल में एक एकड़ ज़मीन है जिस पर घास उगी हुई है। फॉर एयर एंड एक्सरसाइज, जहाँ वो खुलकर सांस लेते हैं और एक्सरसाइज करते हैं, यानी कसरत करते हैं। Now strength of body goes, मगर अब मेरे शरीर की ताकत खत्म हो रही है। Midnight and old house where nothing stirs but a mouse, और रात का समय है जहाँ इस पुराने घर में कोई हलचल नहीं है सिवाय एक चूहे के। यानी फ्रेंड्स, यहाँ पर पोइट अपने loneliness को बता रहा है। इस ओल्ड एज में उसके साथ कोई नहीं है, वो अकेला है, सिर्फ कुछ तस्वीरें और किताबें हैं उसके पास, और वो इस अकेले बड़े से घर में एक चूहे की हलचल से परेशान है। माई टेम्पटेशन इज़ क्वाइट, यानी मेरी डिज़ायर शांत हो चुकी हैं, ख़त्म हो चुकी हैं। हियर एट life's end, यहाँ मेरी ज़िंदगी के अंत पर। Neither loose imagination nor the mill of mind, यानी ना ही मेरा मन कुछ इमेजिन कर पाता है और ना ही ठीक से काम कर पा रहा है। ये सब ओल्ड एज का असर है, मैं धीरे धीरे कमज़ोर होता जा रहा हूँ। Consuming its rag and bone, जो धीरे धीरे मेरे शरीर को कमज़ोर कर रही है। रैग एंड बोन यानी मेरा शरीर।
Can make the truth known, और ये सच सबको पता होना चाहिए क्योंकि ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। बूढ़े होने पर हमारा शरीर कमज़ोर हो जाता है और हमारा दिमाग सही से काम नहीं कर पाता है। यानी यहाँ पर पोइट एक तरह का कन्फेशन कर रहे हैं कि ओल्ड एज ने किस तरह उन पर असर किया है और उनके शरीर को कमज़ोर कर दिया है। इतना ही नहीं, उनका दिमाग भी अब पहले की तरह नहीं रहा, वो बूढ़े हो चुके हैं और उन पर ये असर दिखाई देना शुरू हो गया है। Grant me an old man's frenzy. Friends, frenzy का मतलब होता है पागलपन। तो पोएट कहते हैं कि मुझे एक बूढ़े इंसान का पागलपन दे दो। Myself must I remake, क्योंकि मुझे खुद को फिर से बनाना चाहिए। Till I am Timon and Lear, और ये तब तक करना होगा मुझे जब तक मैं किंग लियर या टिमोन ऑफ एथेंस ना बन जाऊं, यानी इनकी तरह पावरफुल ना बन जाऊं। ये दोनों ही एक एक किंग थे, तो मैं उन्हीं की तरह पावरफुल और ताकतवर बनना चाहता हूँ। और दैट विलियम ब्लेक, या उस पोएट विलियम ब्लेक की तरह बन जाऊं, who beat upon the wall, जो अपने बूढ़े उम्र में भी क्रिएटिव थे। बीट अपॉन द वॉल मतलब उन्होंने अपना दिमाग नहीं खोया था और अपनी पहचान को कायम रख पाए थे। काश मैं उन्हीं की तरह बन जाऊं। Till truth obeyed his call, और ऐसा तब तक जब तक उनकी बात सच्ची नहीं साबित हो गई। यानी पोइट यहाँ पर अपने बूढ़े शरीर से तंग आ चुका है और उसने डिसाइड किया है कि वो दूसरों की तरह बनना चाहता है। या तो वो टिमोन एंड लियर की तरह महान राजा बनना चाहता है, या वो विलियम ब्लेक की तरह बनना चाहता है जो अपने बूढ़े उम्र में भी उतने ही समझदार थे। पोएट इन लोगों की तरह ही बनना चाहता है और अपने इस बूढ़े शरीर को छोड़ देना चाहता है। A mind Michelangelo knew, और एक दिमाग जो माइकल एंग्लो का था वो उसे जानते थे। फ्रेंड्स, माइकल एंग्लो एक इटालियन स्कल्प्टर, पेंटर, आर्किटेक्ट थे और उन्हें एक जीनियस माना जाता था। वो बहुत सारी फील्ड्स में बहुत ही अच्छे थे। तो मुझे उन्हीं की तरह एक दिमाग चाहिए that can pierce the clouds, और ऐसा होगा वो दिमाग जो बादलों को पियर्स कर सकता है, उन्हें भेद सकता है। और इंस्पायर्ड बाय फ्रेंजी, या अपने पागलपन से इंस्पायर होकर, प्रेरित होकर, shake the dead in their shrouds, वो मरे हुए लोगों को उनके श्राउड्स में यानी उनके कफन में हिला सकता है। इतनी ताकत है उसके मन में। बिल्कुल वैसा ही दिमाग, वैसा ही मन मुझे भी चाहिए। फॉरगॉटन एल्स बाय मैनकाइंड, यानी इंसानों ने, मानवता ने उन्हें भुला दिया होगा। And old man's eagle mind, एक बूढ़ा इंसान जिसका दिमाग किसी ईगल यानी किसी चील की तरह तेज था।
फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। इस पोएम में डेथ और ओल्ड एज दोनों को ही डिस्कस किया गया है। पोएट जानते हैं कि उनकी उम्र हो चुकी है, अब उन्हें मौत आएगी, लेकिन वो मरना नहीं चाहते हैं। साथ ही वो अपने इस बूढ़े शरीर से भी परेशान हो गए हैं जो ना ताकतवर है और ना ही जिसका दिमाग सही से काम करता है, यानी बुढ़ापे का उन पर असर हो गया है। वो इमेजिन करते हैं कि वो अपने शरीर को महान राजाओं के शरीर से बदल सकते हैं और साथ ही अपने दिमाग को एक जीनियस का दिमाग बना सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि मौत तो आनी तय है, वो इनएविटेबल है। तो फ्रेंड्स, ये थी William Butler Yeats की poem An Acre of Grass.